फ्रिज में निकला है ये नींबू तो नींबू से अपने फ्रिज को एकदम चकाचक नया जैसा चमकाएँगे।
डीफ्रॉस्ट करती हूँ।
ये देखिए, ये नींबू है ना।
तो कितनी भी गंदी पीली फ्रिज को आप एक ही रगड़ से और घर की चीज़ों से चमका सकते हैं। तो मेरे पास नींबू रखा था तो मैंने कहा चलिए आपको भी साफ़ करके दिखाते हैं फ्रिज को एकदम नया जैसा। तो दो से तीन दिन में होली आ रही है तो घर की सफ़ाई होती है, किचन की होती है तो फ्रिज भी ज़रूर साफ़ करें। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तो पूरा वीडियो देखिएगा। पसंद आए तो ज़रूर लाइक शेयर करिएगा। अगर फ्रिज की Deep Cleaning आपको करना पसंद आए ना तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा फ्रेंड्स। तो हमारा फ्रिज ना भरा पड़ा है चीज़ों से तो मैं कुकिंग वगैरह रेसिपी शेयर करती हूँ ना तो सारी चीज़ें स्टोर करनी पड़ती हैं। वैसे तो खाना वगैरह तो रखती हूँ, दूध है, मलाई है तो ये सारी चीज़ें रखी ही रहती हैं। तो मैं दिन में साफ़ करती हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए, लेकिन मेरा फ्रिज वैसे महकता नहीं है, गंदा नहीं होता है। तो आप इसी तरीके से आप अपने भी फ्रिज को साफ़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर निकाल रही हूँ अपने सारे सामान फ्रिज में जो भी रखे हैं तो उसको निकाल लेना है, ड्रॉल सेल भी निकाल लेना है। तो टोकरी ले ली है तो मैंने कहा इनमें निकाल के रख दूँगी। और इसी में एक नींबू निकल आया है तो मैंने कहा नींबू का काम कर लेते हैं, तो घर की ही चीज़ है तो मैं एक बनाऊँगी घोल, उससे साफ़ करेंगे। जो आपका फ्रिज है कितना भी पीला है, स्मेल आ रही है, गंदा है, पूरा साफ़ हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए फ्रिज मेरा खाली हो गया है तो मैं आपको दिखाती हूँ इस तरीके से करना है। देखिए गंदा है और एकदम चमचमा जाएगा अभी देखना आप भी। तो मैं आपको पास से दिखा रही थी। तो अब अपना जो काम है शुरू करते हैं। सारे बर्तन निकाल लिए हैं। तो सबसे पहले ये देखिए आपको फ्रिज को डीफ्रॉस्ट करना है, ये बटन होता है साइड में, और स्विच ऑफ करना है जब भी फ्रिज को क्लीन करना है। तो वो काम मैंने कर दिया। एक घंटे पहले आप डीफ्रॉस्ट कर सकते हैं और बर्फ़ को निकाल कर आपको चेंज भी करना होता है। अब बनाएँगे एक सॉल्यूशन, यानी कि एक घोल बनाकर तैयार करेंगे जो आपके फ्रिज को एकदम चमका देगा। गर्म पानी लेना है, इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, ये तो घर में होता ही है आपकी किचन में, और एक चम्मच डिटर्जेंट पाउडर डालना है, कोई सा भी डाल सकते हैं, वॉशिंग मशीन में जो कपड़े धुलते हैं वो भी डाल सकते हैं। और मैंने डाला है इसमें मीठा सोडा, वो भी घर में होता है तो हम खाने में यूज करते हैं इसको। और एक नींबू मेरे पास था तो इसको निचोड़ देंगे। तो एक नींबू आप ले लीजिए, अगर नींबू नहीं है बाई चांस आपके पास विनेगर है तो वो डाल दीजिए दो चम्मच, तो तुरंत झाग बनते हैं। तो ये सफाई में बहुत अच्छा काम करता है। ये सारी चीज़ें मिलती हैं ना तो एकदम से पीलापन हो, कितनी भी गंदी कोई भी चीज़ आप साफ़ कर सकते हैं। जैसे किचन की भी क्लीनिंग करने हैं, डिब्बे वगैरह साफ़ करने हैं, वो भी आप कर सकते हैं।
तो मिक्स कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर ले लिया है एक सॉक्स, कोई पुराना आप ले सकते हैं। तो मैं ज़्यादातर इसी से साफ़ करती हूँ, जितने भी मैंने वीडियो बनाए हैं मैं सॉक्स से ही साफ़ करती हूँ अपने फ्रिज को। और कोई स्क्रैच नहीं आते हैं तो आपको कोई स्क्रबर नहीं लेना है कि गंदा है तो रगड़ रहे हैं। और उसके बाद पूरे फ्रिज में अप्लाई कर देना है हर जगह, हर कोने पर। तो फ्रिज में सारी चीज़ें रखी रहती हैं ना, तो इस तरीके से थोड़ा गंदा हो जाता है और स्मेल भी आने लगती है। तो अंदर से बाहर से किनारे जो रबड़ है सारे फ्रिज में इसी तरीके से आपको लगाना है और बाहर भी लगाना है। तो वैसे ही मैं लगा रही हूँ, वैसे आपको भी करना है और इसको छोड़ना है एक घंटे के लिए। तो एक घंटा टाइम नहीं है तो आधा घंटे के लिए छोड़ सकते हैं, तब तक और काम कर सकते हैं साइड में। और ड्रॉल सेल है उसको धुल सकते हैं, पानी सूख जाए उसको फिर लगाना है।
तो जो
घोल बनाया था सारा फ्रिज में अप्लाई कर दिया है। सारा अप्लाई करने के बाद इसको आधा एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ छोड़ना है। इससे जो फ्रिज में हल्का पीलापन आ जाता है ना, कभी कोई चीज़ फैल जाती है या ज़्यादा दिन का फ्रिज हो गया है और जो भी जितनी भी महक जैसे हो जाती है ना उसमें स्मेल आने ही लगती है, सामान रखा रहता है तो सारी ख़त्म हो जाती हैं। तो घोल में मैंने सारी चीज़ें ली हैं जो अच्छे से सफाई को मतलब करती हैं। तो तब तक हमने सारी ड्रॉल सेल भी धुल ली है फ्रिज की, तो ये क्लीनिक हो चुकी है। उसके बाद मैंने लिया है एक सूखा कपड़ा। तो ये देखिए जो गंदगी है ना फूल जाती है, तो इसको अच्छे से आप क्लीन करेंगे। जिसमें देखिए ऊपर जो एक ड्रॉल लगी रहती है ना, वहाँ पानी ड्रेन होता रहता है, जो भी बर्फ़ पिघलती है ना तो उसको मैं लगा रहने देती हूँ कि नहीं तो पूरा फ्रिज पानी पानी हो जाता है, उसको मैं बाद में साफ़ करके लगा देती हूँ। तो डीफ्रॉस्ट करती हूँ ना तो उससे बर्फ़ पिघल के गिरती है। तो आप अपने फ्रिज को एक से डेढ़ महीने में ज़रूर डीफ्रॉस्ट करा करें जब भी आप Deep Cleaning कर रहे हैं, नहीं तो यही घोल बनाकर आप 10 से 15 दिन में आप अपने फ्रिज को साफ़ भी कर सकते हैं। और फ्रिज में सीट ज़रूर बिछाएं, तो ऑनलाइन आ जाती हैं। तो मैंने अंदर देखिए फ्रिज को अच्छे से साफ़ कर लिया है और जो गंदा हो जाता है ना कपड़ा, उसको बार-बार अच्छे पानी से धुल कर निचोड़ के पोंछते जाना है। तो इसी तरीके से मैं देखिए जो डोर होता है फ्रिज का उसको भी साफ़ करूँगी और जो किनारे रबड़ होती है उसको भी साफ़ करती हूँ मैं। किसी नुकीली चीज़ से, जैसे सिलाई वगैरह होती है ना, कोई भी तार ले लें उससे भी आप साफ़ कर सकते हैं। जैसे धूल है या फिर देखिए चींटी या कैविटी वगैरह काला काला हो जाता है तो उसको भी साफ़ ज़रूर किया करें, तो बीमारियाँ नहीं फैलती हैं। अच्छा फ्रिज साफ़ रहेगा तो खाना वगैरह रखते हैं ना तो हम घर में बीमारियाँ नहीं फैलेंगी। और कॉलिन से भी मैंने साफ़ कर दिया है, बाद में पूरे फ्रिज को अंदर से भी पोंछ दिया है सूखे कपड़े से। बाद में लास्ट में आपको सूखे कपड़े से, बिल्कुल सूखे कपड़े से पोंछना है पूरे फ्रिज को। तो आप देख ही सकते हैं। तो मैंने थोड़े दिन बाद साफ़ किया है। जैसे कभी-कभी कमेंट करते हैं तो इतना फ्रिज क्यों गंदा करते हैं, तो इसीलिए करते हैं कि मैं आपको दिखा सकूं कि घर पर ही एकदम से नया जैसा अपना फ्रिज चमका सकते हैं घर की ही चीज़ों से। तो तरीका अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक शेयर करिएगा। सारा सामान रख लिया है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट नए वीडियो के साथ।